Welcome to computer class. आज की क्लास में हम chapter number five indent paragraph को रीड करने वाले हैं। इंडेंट का मतलब आपके पास क्या होता है और पैराग्राफ का मतलब आपके पास क्या है। पैराग्राफ का मतलब होता है जब हम कोई पैराग्राफ लिखते हैं किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, हम कोई भी पैराग्राफ लिखते हैं, एक एक शब्द मिलकर हमारी एक लाइन बनाते हैं। जब हम एक एक शब्दों को लिखते हैं तो क्या बनती है, हमारी लाइन बनती है। उसी तरह जब हम बहुत सारी लाइंस को लिख देते हैं तो हमारा क्या बन जाता है, पैराग्राफ। इंडेंट का मतलब होता है एडिटिंग करना, अपने पैराग्राफ को एक अच्छे से लुक देना, देखने में काफ़ी अच्छा लगे, अट्रैक्टिव लगे। उसके लिए हम इस तरह यहाँ पर हमारे पास दिया है first line hanging left and right. हम अपने डॉक्यूमेंट में जो हमारा पैराग्राफ लिखा है, जो हमने पेपर पे कोई चीज़ लिखी है, उसमें हम अलग अलग तरह से एडिटिंग कर सकते हैं। फर्स्ट लाइन का मतलब है control the left boundary for the first line of the of a paragraph. आपने हमेशा नोटिस किया होगा जब आपने कभी पैराग्राफ लिखा होता है तो पैराग्राफ में क्या होता है, जो आपकी फर्स्ट लाइन होती है उसके आगे कुछ ज़्यादा जगह छोड़ी होती है, जो उससे नेक्स्ट लाइन्स होती हैं वो आपके प्रॉपर जगह से स्टार्ट होती है, मतलब जहाँ से आपके पेज में लिखने की जगह स्टार्ट होती है वहाँ से आप लिखना स्टार्ट करते हो। पर आप जब फर्स्ट लाइन लिखते हो तो क्या करते हो, उसके आगे थोड़ा ज़्यादा स्पेस छोड़ देते हो, खाली स्पेस छोड़ देते हो। हैंगिंग का मतलब होता है हमारी लाइन, हमारी जो लाइंस होती हैं, हमारी जो हमने जो डॉक्यूमेंट बनाया है उसमें हमने कोई लाइन लगानी हो, मतलब अगर आपने कोई बाउंड्री लगानी हो, बाउंड्री क्या होती है, साइड की जगह जो आपने अपने डॉक्यूमेंट को अच्छी लुक देने के लिए बनाई होती है। लेफ्ट राइट का मतलब है अगर आप वो बाउंड्री अपने राइट में लगाना चाहते हो या लेफ्ट में, मतलब अपने डॉक्यूमेंट के जो आपने दस्तावेज़ बनाए हैं कहाँ लगाना चाहते हो, आप लेफ्ट में लगाना चाहते हो या राइट में, मतलब सीधे हाथ की तरफ लगाना चाहते हो या उल्टे हाथ की तरफ। अब आपके पास यहाँ पर आता है फॉर अप्लाइंग इंडेंट। इंडेंट को अप्लाई करने के लिए आपको कौन-कौन से स्टेप उठाने हैं, आप इसे घर में खुद भी रीड करते रहेंगे। Go to the home tab of the ribbon, आपको पहले होम टैब पर जाना है। Select the indent button in the paragraph group, उसमें आपके पास एक इंडेंट बटन होगा, आपको दिखाई देगा, आपने उसे सिलेक्ट करना है। जैसे कि मेरे पास इस ड्राइंग में ऊपर भी लिखा है, जहाँ पैराग्राफ लिखा है उससे ऊपर जहाँ एरो लगा है वो आपके पास इंडेंटिंग है, इसमें से आप इंडेंट चूज़ करोगे। और इंडेंट चूज़ करने के बाद आपको क्या करना है, आपको जिस तरह से आप इसे चूज़ चूज़ करोगे, मतलब अपना कर्सर ले जाकर उस पर क्लिक कर दोगे, आपके डॉक्यूमेंट में इंडेंट अपेयर होकर आ जाएंगे। आप जिस तरह से इंडेंट को करना चाहते हो, यहाँ पर देखिए इंडेंट के आपके पास दो तीन आइकन बने हैं, दो आइकन्स, इनके द्वारा आप अपने इंडेंट को हिला सकते हो। मतलब अगर आप राइट में रखना चाहते हो तो राइट में, अगर लेफ्ट में रखना चाहते हो तो लेफ्ट में। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आपका है bullets and numbering. Bullets and numbering क्या होता है, आपने कभी भी कोई डॉक्यूमेंट बनाया है, जब आप डॉक्यूमेंट क्या, जब आपने कभी अपनी नोटबुक पे भी कोई चीज़ लिखी है, क्या मतलब? जैसे आपने कोई पॉइंट लिखा है, अगर मैं आपको बोलूँ कि आपने एडवांटेज ऑफ Computer लिखना है, Computer के लाभ लिखने हैं, तो आप कैसे लिखते हो? पॉइंट नंबर वन डालकर पहला लाभ, पॉइंट नंबर टू डालकर दूसरा लाभ, पॉइंट नंबर थ्री, मतलब वन टू थ्री करके इस तरह से आप लिखते हो या करते हो। क्या करते हो? या तो आप कोई निशान लगाते हो, मान लो आपने स्टार लगाया, स्टार के आगे एक लाइन लिखी, दूसरा स्टार लगाया, फिर उसके आगे एक लाइन लगाई, या कोई राउंड बना दिया, कोई बॉक्स बनाया जो कि आपकी बुक में भी बने होते हैं। जैसे यहाँ पर क्या बने हैं, टू do this, इसमें आपके पास क्या बने, राइट बने, एरो बने, राइट बने हैं ना। इस तरह से आप अपने डॉक्यूमेंट में भी बना सकते हो। वन टू थ्री फोर भी लिख सकते हो, ए बी सी डी भी लिख सकते हो, और इस तरह आप बुलेट्स का यूज़ भी कर सकते हो, मतलब स्टार का, इस तरह राइट का, प्लस का, माइनस का, जो भी आपने करना हो इस तरह से आप उसका यूज़ भी कर सकते हैं। अब आपको इसके लिए क्या करना है, अब हम रीड करेंगे टू do this. अगर आपको इसे करना है तो आपको उसके लिए क्या क्या स्टेप उठाने पड़ेंगे। Select the area of the text where you want to border and shading, जहाँ पर आप अपने border एंड शेड को डालना चाहते हैं। अब इसमें आपके पास क्या है, border और शेड दिए हैं। बुलेट्स एंड नंबरिंग्स हमने ऊपर रीड कर लिया है, भी क्या होते हैं इसके स्टेप्स आपको नहीं दिए हैं। आपके पास दिया है border एंड shading. शेड मतलब क्या होता है, आपने कोई शब्द लिखा, आप उसे किस तरह से ड्रॉ करना चाहते हैं, किस तरह से उसे लिखना चाहते हैं, आप कौन सा कलर यूज़ करना चाहते हैं, कौन सा स्टाइल यूज़ करना चाहते हैं, वो इसमें अलग अलग आपके पास आते हैं। border का मतलब क्या होता है, जैसे आपकी ये बुक है, इसके साइड में border, border क्या बना हुआ है, ऊपर देखिए, आप अपनी बुक में भी देखते रहे बेटा, ऊपर जो देखो रेड कलर की आपके पास लाइन दी है, इसमें राउंड राउंड से बने और नीचे भी दिए पेज नंबर, जैसे यहाँ फोर्टी नाइन लिखा है तो फोर्टी नाइन के नीचे ये क्या है, border होते हैं। आपके बुक को, आपके पेज को और अच्छा अट्रैक्टिव बनाने के लिए, आकर्षक बनाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। अब आपने अगर अपने शब्दों में, अगर आपने शब्दों में shading डालनी हो या फिर अपने border डालना हो अपने पैराग्राफ में, मतलब अपने शब्दों में जो आपके शब्द लिखे हैं उसी से तो मिलकर आपका पैराग्राफ बना है, तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले border एंड shading पर क्लिक करना है। जैसे ही आपने border और shading पर क्लिक किया है, उसके बाद आपको border पे क्लिक करना है। अगर आप border चाहते हो, अगर आप shading चाहते हो तो आपको उसके बाद shading पे क्लिक करना है और क्लिक करके आपको ओके प्रेस कर देना है। जैसे कि यहाँ पर आपके पास दिख रहा है, यहाँ ओके भी लिखा हुआ है, मेरे पास थोड़ा ब्लर है, आप अपनी बुक में भी देख सकते हैं। आपको इस पर ओके प्रेस कर देना और क्या होगा, जो आपका डॉक्यूमेंट होगा उसके ऊपर आपके पास border एंड shading अप्लाई हो जाएगी। अब इसके बाद आपके पास है लाइन स्पेसिंग। लाइन स्पेसिंग का मतलब क्या होता है, जो आपकी लाइन से उसमें स्पेस देना। स्पेस क्या होता है, गैप देना, जगह देना। आपने अपने डॉक्यूमेंट को बनाना है तो आपने ये भी देखना है कि कितनी कितनी जगह आपके डॉक्यूमेंट में आ रही है। मतलब एक लाइन जो आपने लिखी है उसके बाद दूसरी लाइन कितनी जगह के बाद अप्लाई होगी, तीसरी लाइन कितनी जगह के बाद, फोर्थ लाइन कितनी जगह के बाद, एक एक शब्द के बीच को गैप, गैप कितना देना है। एक शब्द लिखा है उसके बाद कितनी जगह छोड़नी है, फिर दूसरा शब्द लिखना है, तीसरा शब्द लिखना है, चौथा शब्द लिखना है। इस तरह से इसे क्या कहते हैं हम, लाइन स्पेसिंग कहते हैं। लाइन का मतलब होता है आपके शब्दों को मिलकर जो हमें पूरी रो लिखते हैं, पूरी लाइन लिखते हैं।
जब हमने दूसरी लाइन पे जंप किया तो बीच में जी, बीच में जो जगह बचती है पतली सी खाली, जैसे आप अपनी बुक में भी देख सकते हो बेटा, पहले आपने एक लाइन लिखी है, उसके बाद बीच में थोड़ी सी जगह है, फिर दूसरी लाइन बनी है, फिर तीसरी जगह है, इस तरह से लाइन बनी है। तो ये क्या होती है आपकी लाइन स्पेसिंग होती है। इसके बाद आपके पास आता है ग्रुप स्टाइल। ग्रुप स्टाइल का मतलब क्या है? स्टाइल ग्रुप या ग्रुप स्टाइल को हम क्या कहते हैं? आपने जो लिखना है, जो आपने शब्द लिखे हैं उसमें आप कौन सा स्टाइल चाहते हो। स्टाइल मतलब क्या होता है, कौन सा तरीका चाहते हो। जैसे यहाँ पर ऊपर लिखा है A B C D A B C D A B B B, जो भी ये चीज़ लिखी है उसे आप देखो, सब अलग अलग तरह से लिखी है, कोई छोटे लिखे हैं, कोई बड़े लिखे हैं, कोई डिफरेंट कलर के लिखे हैं। इसे कहते हैं हम स्टाइल ग्रुप। आप अपने शब्दों को अलग अलग तरह से स्टाइल दे सकते हैं, अलग अलग तरह से इन्हें देख सकते हैं कि किस तरह से आपने ये करने हैं, किस तरह से आपने इन्हें यूज़ करना है। आपको क्या करना है, कर्सर जाना, आपने पहले वो सिलेक्ट कर लेना है। मान लो आपने पूरा पैराग्राफ सिलेक्ट कर लिया, आप पूरे पैराग्राफ को आप डिफरेंट स्टाइल देना चाहते हो, अलग तरीका देना चाहते हो, तो आपने क्या करना है, उसके बाद कर्सर लेके गए अपने ग्रुप स्टाइल ग्रुप पे गए, वहाँ पर आपने क्या करना है, इन सब पे बारी बारी क्लिक करके देखना है, जो आपके वो सबसे अच्छा लगेगा उसे आपने सिलेक्ट करके अपने पास रख लेना है और आपके डॉक्यूमेंट में ये आ, हो जाएगा, मतलब आपके डॉक्यूमेंट में ये आ जाएगा। एडिट ग्रुप, एडिट ग्रुप का क्या मतलब होता है, मान लो आपने जो भी कर लिया है, अब आपने सारे चीज़ भर लिया है, आपने कलर डाल दिया है, बुलेटिंग नंबरिंग डाल दी है, स्लाइड शो डाल दिए है, हर एक चीज़ आपने डाल दी है, शेडो डाल दिया है आपने, लाइंस में आपने स्पेसिंग भी डाल दी है कि कितनी लाइन के बाद क्या आना चाहिए आपका। इसके बाद हमारे पास आता है एडिट ग्रुप। अगर आप इसे एडिट करना चाहते हो, बाद में एंड में आप इसमें कोई भी चेंज करना चाहते हो तो आप वहाँ कहाँ से कर सकते हो, एडिट ग्रुप से। बेटा इनके स्टेप्स आपको खुद पढ़ने की कोशिश करनी है, अगर आपको कोई बात समझ ना आए तो आप ऑनलाइन क्लास में मुझसे पूछ सकते हैं। आज ये चैप्टर हमारा ख़त्म होता है, ऑनलाइन क्लास में हम इसे शॉर्ट में डिस्कस ज़रूर करेंगे। आज की क्लास में इतना ही। Thank you and have a nice day.